सद्गुरू, मैं विज्ञान प्रिष्ट भूमी का चातर हूँ इस दुनिया के अधिकांश धर्म दावा करते हैं कि ईश्वर ने इंसानों को बनाया परमाना विकास का विज्ञान कहता है कि इंसान बंदरों से विक्सित हुए है मुझे किस में विश्वास करना चाहिए आप किसके करीब में हैसूस करते हैं इंसानोंने के कारण मुझे लगता है कि मैं इंसानों से विक्सित हुआ हूँ देखिए अगर आप रिवर्स गेर में है तो आपको पहला चुनना चाहिए धर्म गुर्वों की बात कि आपको ईश्वर ने बनाया है और आप उस दिशा में जा रहे हैं तो बंदर के दिशा में न जाए ईश्वर के पास वापस जाए लेकिन अगर आप विकास करना चाहते हैं तो डार्विन की सुनना बहतर है क्योंकि आपके विकास के अभी गुंजाईश है या आप पूरे विक्सित हो चुके है मैं पूछ रहा हूँ अभी विकास की गुंजाईश है विकास की गुंजाईश है अगर विकास की गुंजाईश है तो एक संभावना है कि आप उससे बहतर इंसान बन सकते हैं जो आप आज हैं तो अगर आप forward gear में हैं तो Darwin के साथ जाएए और reverse gear में हैं तो इश्वर के साथ हाँ, क्योंकि अगर आप उस मार्क पर जाना चाहते हैं तो भक्ती जरूरी है भक्ती मतलब devotion ये शब्द dissolution से बनाए यानि घुलना, आप घुल जाना चाहते हैं आपनी भक्ती के, आपकी भक्ती चाहे जिसकी भी हो आप उसमें विलीन हो जाना चाहते हैं तो एक तरह से ये एक तरीका है खुद को कम से कम बनाने का ताकि आप बिल्कुल शून नि बन जाए ये जीने का एक शांदार तरीका है भाशा में बोलने पर ये अच्छा नहीं लगता कि आप कम से कम बनना चाहते हैं नहीं, जब आप वाकई शूनने हो जाते हैं तो आप असीम भी हो जाते हैं तो भक्ती एक मार्ग है पर आपने वो नहीं है क्योंकि आपने थोड़ी आधुनिक शुक्षा पा लिए और आप तर्क से सोचने लगे हैं अगर आप तर्क से सोचते हैं तो स्वभाविक रूप से आप देख सकते हैं कि धर्ती पर जीवन विक्सित हुआ है इसमें कोई संदेह नहीं है अगर आप आगे जाना चाहते हैं तो आपको देखना होगा कि आपके ठीक पीछे बंदर है एक कदम पीछे और आप वहां पहुँच जाएंगे जल्दी जल्दी आगे बढ़ना बेतर है क्योंकि आज कुछ वैज्ञानिक कह रहे है कि आपके और चिंपैंजी के बीच के डिने का अंतर सिर्फ 1.2.3 प्रतिशत है 1.2.3 प्रतिशत बहुत अधिक अंतर नहीं है है न? तो अगर आप 1.2.3 प्रतिशत से खुश नहीं है तो आपको अपने विकास में तेजी लानी होगी योग की पूरी प्रणाली बस यही है अपने विकास को तेज कैसे करें आप जो हैं उसके हर आयाम में उस प्रक्रिया को तेज कैसे करें अभी आप विकास की बात कर रहे हैं तो चार्ल्स डाविन ने जो भी कहा एक बकरी जिराफ बन सकती थी उसमें लाखों साल लगे एक सूर हाथ ही बन सकता था और उसमें कई लाख साल लगे और एक बंदर आदमी बन गया जो इतनी तेजी से हुआ कि मानव विज्ञानिकों का कहना है कि बीच में कहीं कोई कड़ी छूटी हुई है ये बहुत तेजी से हुआ तो अगर विकास हुआ है जब आप बंदर थे आपने इच्छा नहीं की कि मैं इंसान बनना चाता हूँ आप में ऐसी कोई इच्छा नहीं थी प्रकृती ने बस आपको आगे धकेला ये बस जीवन की लालसा है ये कोई चेतन चीज नहीं है बस जीवन की लालसा है बहतर होना एक अमीबा से यहां तक कल्पना कीजिए कि कितना काम हुआ है अविश्वस्नी है ना जितना भी समय लगा हो एक कोशिका वाले जीव से एक इनसान में बदलने में कितना जबर्दस्त काम हुआ है पर अब आप ऐसे रूप में पहुँच गए हैं जहां आपका विकास सिर्फ चेतनता में हो सकता है 15,000 साल, 15,000 साल से ज़्यादा समय पहले आधियोगी ने कहा था जब उनके साथ रिश्यों ने पूछा उनके साथ रिश्यों ने उनसे प्रश्न पूछा जीवन कैसे घटित हुआ आपने नौ आवतारों के बारे में सुना है वे क्या हैं मच्या, कूर्मा, वराहा, वामना, नरसिम्ह, परुशुरामा, पृष्णा, बुद्धा, कल्कित तो कृप्या देखिए कि उन्होंने क्या कहा ये काफी कुछ चार्ल्स डाविन के शब्दों की तरह है पहला है मच्छली, मच्स अवतार अगला है जल्स थल्चर, कच्छुआ फिर वे बाकी सभी छोटे रूपों को छोड़कर स्तन पाई पराते हैं पहला स्तन पाई जिसकी हम बात करते हैं वो है वरा या सुवर सुवर को मारना सबसे मुश्किल होता है क्योंकि वो अपने शरीर से बहुत जुड़ा होता है आज भी अगर आप बुरा बरताव करेंगे तो लड़कियां कहेंगी यह सुवर जैसा है हाँ या न तो जो चीज बहुत असब्ब है आप उसे सुवर जैसा कहते हैं तो पहला पशु स्तनपाई सुवर है उसके बाद नरसिंग है नरसिंग का आड़ है आधा इंसान आधा पशु अगले हैं वामन यानि बौना इंसान अगले हैं परशुराम जो एक पूण विक्सित इंसान है मगर विस्फोटक और बेकाबू आस्थिर अगले हैं राम, एक शांति पून इंसान अगले हैं कृष्ण, एक प्रेम पून, उल्लास पून इंसान अगले हैं बुद्ध, जो ध्यान करने वाले इंसान थे अगला एक रहस पून इंसान होना है ये उन व्यक्तियों की बात नहीं है बस उन लोगों को एक मील के पत्थर की तरह इस्तेमाल किया गया यही जीवन के विकास की प्रकृती है कई रूपों में ये डार्विन के विकास के सिध्धान्त के साथ साथ चलता है डार्विन के विकास का सिध्धान्त सिर्फ 152 साल पुराना है आदियोगी ने इसके बारे में बताया था 15,000 साल से भी ज़ादा समय पहले और फिर स्वभाविक रूप से अगला प्रश्ण है क्या हम और विकास कर सकते हैं क्योंकि जब आप अपनी परिक्षा के लिए पढ़ना चाहते हैं तो आप सोचते हैं कि काश आपके पास थोड़ा और दिमांग होता हलो, ऐसा होता है या नहीं तो स्वभाविक प्रश्ण है क्या मैं और विकास कर सकता हूँ अगर एक कोशिका वाला पशु इतना बड़ा बन सकता है तो क्या मैं और आगे जा सकता हूँ तो आधियोगी बोले आधुनिक नियूरॉलोजिस्ट भी इसी बात को अलग भाशा में कह रहे हैं आधियोगी बोले सौर मंडल और उसकी अंक गनित की प्रकृती को देखते हुए जिस तरह से प्रिथ्वी, चंद्रमा और सूरे हैं ये तीन बहुत महतुपून है इसी लिए पूरी योगिक प्रणाली इन तीन पहलूओं के आसपास है इन तीनों के महतुपून भूमिका है फिर बोले, जब तक की सौर मंडल की कोई बुनियादी चीज नहीं बदलती आपका शरीर और विकास नहीं कर सकता पर आप चेतनता में विकास कर सकते है चेतनता में विक्सित होने से हमारा मतलब है मैं आपको दिखा सकता हूँ ये हम आप पर प्रयोक कर सकते हैं अगर आप इच्छुख हो हम आपको कुछ सिखा कर आपको दिखा सकते हैं कि आपकी बुनियादी जेनिटिक्स बदल जाएगी तीन से नौ महिनों के अंदर अपने सिस्टम के साथ कुछ चीज़ें करने पर अगर आप एक निश्चित अनुशासन अपनाने के लिए तैयार हैं तो आपकी जेनिटिक्स बदली जा सकती है आपकी बुद्धिमानी का स्तर बदला जा सकता है जिस तरह आप जीवन का अनुभव करते हैं वो बदला जा सकता है तो वे बोले आप चेतनता में विकास कर सकते हैं मगर शारिरिक रूप से विक्सित नहीं हो सकते जब तक की ग्रहों की वेवस्था में कुछ न बदले आधनिक नियूरॉलोजिस्ट ऐसा ही कुछ कह रहे है तो अगर आप आगे जा रहे हैं तो डार्विन को चुनिए अगर आप पीछे जाना चाहते हैं पीछे कोई बुरी जगा नहीं है अगर आप पीछे जाना चाहते हैं ये मन सोचिए कि पीछे जाना नकारात्मक है नहीं अगर आप विलीन होना चाहते हैं तो ईश्वर की ओर जाईए अगर आप विक्सित होना चाहते हैं ये एक तरीका है ये दो अलग अलग तरीके हैं एक ही चीज़ को करने के